Welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस फ्रेश कमाल वीडियो के अंदर। आज है मंगलवार और बात करने वाले हैं क्रिप्टो मार्केट की। और क्रिप्टो मार्केट में भी अगर देखें तो सब कुछ मंगल हो रहा है, कल से ही हो रहा है। सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, क्या कुछ मार्केट का हाल चल रहा है और क्या कुछ shiba inu ऑल्ट कॉइन्स का हाल चल रहा है। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। आ चुके हैं कॉइन मार्केट कैप पे। सबसे पहले ग्लोबल क्रिप्टो मार्केट अगर आप देखेंगे 1.20 से 27 पे आए, 1.30, अभी अगर आप देखेंगे 1 पॉइंट जो है 31 ट्रिलियन डॉलर पे हम पहुंच चुके हैं। ये मार्केट कैप हो चुका है और पूरा मार्केट कल 5% ऊपर था, आज भी 4% ऊपर चल रहा है। और बिटकॉइन ने रात रात में क्या कमाल किया है वो भी देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिटकॉइन ने काफ़ी टाइम के बाद 32,000 डॉलर का लेवल टच किया है। और कैसा लेवल टच किया है आज देख लेते हैं बिटकॉइन का। और बिटकॉइन अगर आप देखेंगे इस टाइम पे तो 31,000 पे चल रहा है, 31,683 पे, जो कि एक बहुत अच्छा लेवल है 31 का, क्योंकि 30 का लेवल तो बिटकॉइन बार बार टच कर रहा था, लेकिन इस बार 32 का लेवल टच कर दिया है। और यहाँ पे एक मंथली क्लोजिंग का भी टाइम है, आज लास्ट डे है मई मंथ का। तो यहाँ पे अगर हम बिटकॉइन को देखें तो बिटकॉइन पे चलते हैं और बिटकॉइन ने क्या कुछ किया है लास्ट 24 our के अंदर, क्या कुछ प्राइस रहे हैं। तो आ गए हैं बिटकॉइन के प्राइस पे और बिटकॉइन का करंट प्राइस चल रहा है 31,000 डॉलर पे। जी हाँ, 31,630 पे बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है और 4% ग्रीनरी चल रही है मार्केट के अंदर। एक ग्रीन मार्केट हमको देखने को मिल रहा है बिटकॉइन की बदौलत। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे बिटकॉइन का वॉल्यूम देखेंगे लास्ट 24 our में 68% ऊपर है। मार्केट कैप अगर आप देखेंगे तो कहीं ज़्यादा मार्केट कैप फिर से गेन किया है बिटकॉइन ने अपना। और यहाँ पे जो लो अगर आप देखेंगे 30,329 का है, लेकिन 29,000 डॉलर से ही वापस आया बिटकॉइन। और अगर आप देखेंगे 31,949, तकरीबन तकरीबन 32 का हाई बना चुका है बिटकॉइन। और ये एक बहुत बड़ी बात है अगर आप देखेंगे यहाँ पे। और मंथली क्लोजिंग का टाइम है तो बिटकॉइन यहाँ पे आज देखना ज़रूर है क्लोजिंग कहाँ पे होती है। अगर क्लोजिंग अच्छी होती है तो प्राइस में और अच्छा हमको जंप देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर क्लोजिंग से पहले पे कुछ खेल होता है या बिटकॉइन और नीचे गिरता है तो देखना बहुत ज़रूरी है। और लास्ट वन डे का अगर आप ग्राफ देखेंगे बिटकॉइन का तो ये कुछ ग्राफ रहा है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी ग्रीन मार्केट चल रही है। और ये जो लेवल थे 31,300, यहाँ से हम सीधा आए 31,900, तकरीबन तकरीबन 32,000 डॉलर का जो लेवल है वो बिटकॉइन ने यहाँ पे टच किया है। बाकी कॉइन्स की अगर बात तो बाकी कॉइन्स की अगर आप बात करेंगे यहाँ पे तो बिटकॉइन के साथ साथ आप इथीरियम को अगर आप देखेंगे तो इथीरियम भी 1982 पे चल रहा है और 2000 डॉलर जो है लेवल के करीब इथीरियम पहुंच चुका है और 5.7 परसेंट ऊपर चल रहा है इस टाइम पे इथीरियम, जो कि एक बहुत अच्छा नंबर है। 1700 से सीधा सीधा 2000 का लेवल करीब करीब इथीरियम के। और अगर आप टीथर देखेंगे वो है अपना थर्ड नंबर पे। इसके अलावा यूएसडी कॉइन है, इसके अलावा बीएनबी कॉइन 318 डॉलर पे, जी हाँ 318 डॉलर पे चल रहा है। और हल्की सी ग्रीनरी हमको Binance कॉइन में भी देखने को मिल रही है। 52 अगर आप देखेंगे यहाँ पे 52 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है Binance कॉइन का। सिक्स नंबर पे आ चुका है कार्डानो, ये एक बहुत बड़ी बात है। सिक्स नंबर पे कार्डानो की वापसी हो चुकी है। एक टाइम था जब कार्डानो सिक्स पे ही रहता था और 21 परसेंट लास्ट 24 आवर के अंदर अगर आप ग्राफ देखेंगे कार्डानो का 21, तो बिल्कुल कार्डानो एक एक बार फिर से यहाँ पे काफ़ी Bullish है। तो देखते हैं कार्डानो की ये रैली कहाँ जाके रुकती है, या यहीं पे रुक जाएगी, यहीं पे स्टॉप हो जाएगी, डिपेंड करता है बिटकॉइन के मूवमेंट किस तरफ जाते हैं। 20 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप कार्डानो का सिक्स नंबर पे। एक्सआरपी रिपल 4 परसेंट ऊपर है 0.41 के साथ। एक्सआरपी रिपल और भी नीचे जा सकता है, इसका भी 20 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है। Binance यूएसडी आ चुका है एट नंबर पे, सोलाना चल रही है नाइन नंबर पे 47 डॉलर के साथ, 16 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है सोलाना का। इसके अलावा अगर हम बात करें डॉज कॉइन की, 10 नंबर पे डॉज कॉइन तो फिक्स हो चुका है और 0.08 के साथ चल रहा है, 3 परसेंट ऊपर है डॉज कॉइन और 11 billion dollar four 11 billion dollar का market cap. Polka dot ten dollar पे टू परसेंट ऊपर चल रही है, टेन बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है पोलका डॉट का। रैप बिटकॉइन ट्वेल्व पे है, ट्रॉन भी थर्टीन पे फिक्स हो चुका है seven billion dollar market cap के साथ। एवलॉन्च का भी सेवन बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है, फोर्टीन नंबर पे है, ट्वेंटी सेवन डॉलर पे चल रही है। तो बिल्कुल डाई अगर देखेंगे यहाँ पे वन डॉलर डाई फिफ्टी नंबर पे और shiba inu सिक्सटीन पे है और zero point four time zero twelve की सीरीज़ पे shiba inu ट्रेड कर रहा है, वन पॉइंट नाइन परसेंट ऊपर चल रहा है। तो shiba inu के हाई लो देख लेते हैं क्या कुछ shiba inu ने किया लास्ट ट्वेंटी फोर आवर के अंदर। तो आ गए हैं shiba inu के प्राइस पे। करंट प्राइस चल रहा है, अगर आप देखेंगे डॉलर्स में चल रहा है zero point zero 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 twelve zero two. Tens की सीरीज़ चल रही थी, वहाँ से काफ़ी अच्छा ऊपर आया shiba inu और 1235 का हाई बनाया है, 1153 का लो भी है जो लास्ट 24 आवर से। तो ये कुछ प्राइस चल रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छी सीरीज़ आ चुकी है, 12 की सीरीज़ जो काफ़ी डिप का लेवल चल रहा था। सत्रह लाख पैंतीस हज़ार लोगों ने इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लिया है, ठीक है। और सिक्स पॉइंट जो है सिक्स बिलियन डॉलर का shiba inu का अभी करंट मार्केट कैप है। और यहाँ पे अगर हम shiba inu का वन डे का चार्ट देखें तो ये है वन डे का चार्ट shiba inu का। और जो लेवल से 1180 की सीरीज़ से सीधा 12 पे आया, वहाँ से भी लेवल फिर नीचे गए इसके 1116 तक, लेकिन यहाँ से फिर एक ग्रीनरी आई और यहाँ से प्राइस फिर ऊपर गए और अभी जो करंट प्राइस चल रहे हैं वो फिर से 12 की सीरीज़ पे पहुँच चुके हैं। और अगर हम ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें shiba inu में क्या कुछ हो रहा है ट्रेडिंग वॉल्यूम के अंदर, तो अगर आप देखेंगे 33% जो है ट्रेडिंग इस टाइम पे हो रही है। तो ये ट्रेडिंग का नंबर निकल के आ रहा है इस टाइम पे। ये कुछ करंट हाल हैं पूरे क्रिप्टो मार्केट और shiba inu के ग्रीनरी मार्केट के अंदर आज छाई हुई है। तो luna 2.0 की बात करना भी बहुत ज़रूरी है। और अगर आप नई luna के प्राइस देखेंगे तो नई luna के प्राइस यहाँ पे चढ़ते हुए हमको दिख रहे हैं और Binance लिस्टिंग आज होने वाली है नई luna की और ये सीधा पहुँच चुकी है। जो 400 450 के प्राइस चल रहे थे वहाँ से सीधा पहुँच चुकी है ये 700 रुपये पे और 711 रुपये पे इसके करंट प्राइस चल रहे हैं इस टाइम पे। 58% ये ऊपर गई है और 9 डॉलर पे चल रही है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे इसका लास्ट 24 आवर का चार्ट, तो ये जो हाई इसने बनाया है ये 800-900 से के करीब के बनाया है। अगर आप देखेंगे ये जो प्राइस जा रहा है ये 800-900 पे जा रहा है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे अभी 711 पे प्राइस चल रहे हैं, तो काफ़ी अच्छी ग्रीनरी आ गई है। कौन कौन सी एक्सचेंजेस ने अब, अब तक इसको लिस्ट किया है अगर आप देखें, जो ओकेक्स, गेट आयो, हुआबी ग्लोबल, क्रैकन और बिट्रू, बिटफिनेक्स, तो वही सब एक्सचेंजेस हैं। कोई नई एक्सचेंज अभी लिस्ट में नहीं आई है, लेकिन Binance की लिस्टिंग आज होने वाली है और Binance लिस्टिंग से पहले पंप आ रहा है, तो डेफिनेटली लोग यहाँ पे luna को ख़रीद रहे हैं और एक होप है कि Binance लिस्टिंग होगी तो यहाँ पे एक पंप और भी हमको देखने को मिल सकता है। तो 711 पे और luna terra luna 2.0 इस टाइम पे Bullish बनी हुई है और प्राइस यहाँ पे चढ़ रहे हैं। और वहीं अगर हम बात करें terra यूएसटी क्लासिक की, इसकी सिचुएशन थोड़ा सा ऊपर जाता है लेकिन उससे कहीं ज़्यादा नीचे जाता है और ये आ चुका है फाइनली वन रुपीज़ पे। और ये भी वो लेवल आपको दिखा देगा जो terra luna क्लासिक ने दिखाया है। वन रुपीज़ से नीचे ये स्टेबल कॉइन भी पहुंच जाएगा और ये हिस्ट्री बना देगा जहां तक चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। 24% नीचे गया है, 1.82 पे चल रहा है और इसकी वजह से luna क्लासिक कल बहुत अच्छा पंप कर रही थी, ये भी पंप कर रहा था, लेकिन अभी एकदम से फिर से डाउन हो गए हैं। तो terra luna क्लासिक भी यहाँ पे डाउन गई है। अगर आप देखेंगे करंट प्राइस जो चल रहे हैं वो यहाँ पे चल रहे हैं ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो नाइन के चल रहे हैं। और अगर आप देखेंगे डॉलर्स में तो zero point zero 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 twelve की सीरीज़ चल रही है। तो ये कुछ करंट प्राइस चल रहे हैं लूना क्लासिक लूना के, लूना 2.0 के और यूएसटी क्लासिक के। तो सबसे पहली अपडेट की बात करें तो shiba inu गेम्स को लेके आ रही है update from shiba inu games और from the shib C C G. अगर आप देखेंगे you can see a card reveal now in the latest post by. तो गेम्स को लेके हम पहले ही आपको अवेयर कर रहे थे कि सातोशी कुसामा जून में या तो सबसे पहले आपको गेम लॉन्च होती हुई दिख सकती है, शिबेरियम और स्टेबल कॉइन। ये तीन ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो जून में इसे दो प्रोजेक्ट आपको आते हुए दिख सकते, तीन भी आते, तीनों भी आते हुए दिख सकते हैं, लेकिन दो के चांसेस पूरे हैं। और यहाँ पे गेम की जिस तरह से हाइप चल रही थी, बात चल रही थी, तो उसी को लेके जिस तरह से गेम को लेके अपडेट्स आ रहे हैं तो डेफिनेटली गेम्स आपको आते हुए दिख सकते हैं shiba inu के। तो बात करेंगे shiba inu के फाउंडर के बारे में जिन्होंने कल अपने ट्वीट्स को डिलीट किया है। Shiba Inu lost its founder अगर आप देखेंगे, और यहाँ पे क्या चीज़ें हैं, क्यों ट्वीट डिलीट किए गए। Ryoshi makes a surprise appearance after one year of disappearing by deleting tweets. आप सबको पता होगा रयोशी जो shiba inu के फाउंडर हैं, और आपने Twitter पे कल हमने बात भी की थी, उन्होंने अपने सारे ट्वीट्स को डिलीट किया है। और इसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एक नेगेटिव इम्पैक्ट हमको shiba inu पे देखने को नहीं मिला, ठीक है, और बिल्कुल भी नहीं देखने को मिला, ना ही कोई यहाँ पे पैनिक वाली सिचुएशन हमको देखने को मिली है। और community reaction to Ryoshi disappearance, और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। अगर आप देखेंगे Ryoshi social media account deactivate हुआ है, और यहाँ पे जो एक ऑल हेल्थ shiba जो मीडियम था वहाँ पे भी एक एरर हमको देखने को मिला। तो बहुत सारे लोगों का यहाँ पे कहना है और कि जो एक मेजर कमबैक है वापस आएंगे रयोशी के जो फाउंडर हैं। और community debate on recent developments, तो with recent developments Shiba Inu community has, तो जो लेटेस्ट एक्शन लिए गए हैं रायोशी की तरफ से उसको लेके बहुत सारे लोग कह रहे हैं many suggest that perhaps the founder is planning to make a major comeback. तो बहुत सारे लोगों को ये भी लगता है कि प्लान कर रहे हैं कि एक मेजर कमबैक करेंगे। और other user suggested that it could be that malefactor has gain unrestricted access to Ryoshi Twitter and Medium account, और इसीलिए डिलीट की गई है ऑल ट्वीट्स। तो जो माइंड में एक गलत जो है एक आ रहा था कि क्यों ट्वीट डिलीट किए गए, क्या रयोशी जो है जा रहे हैं Twitter से, ये सब कुछ हो रहा है, तो वैसा तो कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे डिलीट ज़रूर किए गए हैं, लेकिन डिलीट करने का मतलब यहाँ पे ये नहीं है। और यहाँ पे जो सातोशी कुसामा है उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर कही हैं।
और जो पिक्चर अगर आप देखेंगे रायोशी की जो एक पिक्चर लगी है उनको लेके यहाँ पे एक ट्वीट किया है। और Ryoshi is one of the most अगर आप देखेंगे anonymous founder of any project and we grow near to completed Ryoshi vision and realizing global decentralization. He would leave it up, up to us. The shib army shib is shib when we remain to grow far into the future. तो अगर आप देखें यहाँ पे बहुत सारे लोग पैनिक हो रहे थे सबसे पहली कि shiba inu को सेल कर दें, shiba inu को बेच दें, लेकिन किसी ने shiba inu को यहाँ पे सेल नहीं किया। पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे एक मेजर कमबैक हमको देखने को मिल सकता है फिर से रायोशी के जो फाउंडर हैं। और यहाँ पे कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है। बाकी जो अपडेट रहेगा रायोशी के जो फाउंडर हैं उनको लेके हम आपको Twitter पे, टेलीग्राम पे करते रहेंगे। तो Twitter टेलीग्राम पे अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो ज्वाइन हमको कर लेना, वहाँ पे भी वहाँ पे भी आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो यहाँ पे ये कुछ चीज़ें हुई हैं shiba inu के साथ। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे special Shib memorial day to Ryoshi, a special Shib memorial day, और एक मेमोरियल डे जो है आज सेलिब्रेट किया जा रहा है। अगर आप देखेंगे today one year after Ryoshi last Medium and fittingly enough memorial day Ryoshi deleted all all his post and articles. तो उसी को लेके यहाँ पे पूरा यहाँ पे जो है एक आर्टिकल सातोशी कुसामा की तरफ से आया अगर आप देखेंगे, और इसके अंदर वही चीज़ें कही हैं। तो एक मेमोरियल डे यहाँ पे जो है शिब का, अगर आप देखेंगे स्पेशल शिब मेमोरियल डे जो है यहाँ पे हमको एक सेलिब्रेशन, एक जो डे है मेमोरियल डे, उसको यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें इसमें डिस्कस की गई हैं, जो चीज़ें हुई हैं, फाउंडर ने जो डिलीट किए हैं ट्वीट्स उसको लेके। तो क्या आप ये सब जो ट्वीट्स डिलीट हुए हैं उसको लेके पैनिक हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं? आपके माइंड में क्या व्यूज़ आ रहे हैं, मतलब आपके क्या व्यूज़ हैं इन सब की चीज़ों को लेके? बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि shiba inu ज़ीरो हो जाएगा, तो एक ट्वीट डिलीट करने से कोई कॉइन ज़ीरो नहीं होता है, ठीक है। shiba inu की अगर आप डेवलपमेंट्स देखेंगे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है shiba inu, ठीक है। जो जीरो कॉइन होने वाला होता है ना, उसके जो कहते हैं ना सिम्टम कुछ और ही होते हैं उसके। मैं ये नहीं कह रहा कि shiba inu ज़ीरो नहीं हो सकता। अब आपने प्रेडिक्शन देखा होगा कि आठ साल बाद ज़ीरो हो जाएगा, ट्वेंटी थर्टी तक ज़ीरो हो जाएगा। प्रेडिक्शन तो बहुत सारे आते हैं, लेकिन टाइम बताता है कौन सा कॉइन ज़ीरो होगा, कौन सा कॉइन जाएगा, और चीज़ें बताती हैं उसके साथ क्या-क्या कुछ हो रहा है, ठीक है। तो देखते हैं अब इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है shiba inu पे। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। तो एक अनाउंसमेंट आई है Binance की तरफ से और notice of removal of trading pair. तो कुछ ट्रेडिंग पेयर्स को रिमूव किया Binance ने अपने प्लेटफॉर्म से, और इसके अंदर है A P I three B N B का पेयर, एक पेयर ये है, एक पेयर एक्स एक्स पी और जी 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 बी पी का है, और थर्ड पेयर है टी एल एम और बी एन बी का। तो ये तीन पेयर्स को हटा दिया गया है, मतलब डीलिस्ट कर दिया गया है और रिमूव कर दिया गया है Binance से। तो नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है डेंटिस्ट को लेके। अभी तक आपने डॉक्टर्स को भी मेटावर्स में आते हुए देखा होगा, लेकिन डेंटिस्ट्री इन मेटावर्स और first dentist to buy land for a virtual practice. तो डेंटिस्ट यहाँ पे पहली डेंटिस्ट अगर आप देखें लैंड बाय किया है मेटावर्स के अंदर और मेटावर्स में एंट्री हुई है डेंटिस्ट की। तो क्या है पूरा अगर आप देखें यहाँ पे आ, तो the dental design studio, the dental design studio अगर आप देखेंगे is the first brand to stake a claim for dentistry into the metaverse. ये एक बहुत बड़ी बात है। और the British dental group has 15 real life locations across the UK. तो 15 लोकेशंस हैं इनकी, इस जो डेंटल ग्रुप है इनका ब्रिटिश डेंटल ग्रुप, और 15 real life location across the UK. और इनकी जो Land ख़रीदी है अगर आप देखें Sandbox के अंदर, तो Sandbox मेटावर्स का एक बहुत बेहतरीन प्रोजेक्ट है। मोस्टली लैंड्स आपको डिसेंट्रलैंड और Sandbox में ख़रीदते हुए दिखेंगे। तो डेंटिस्ट भी अब मेटावर्स के अंदर आते हुए। तो ये कुछ cryptocurrency news और अपडेट्स थी। I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। आपके क्या व्यूज़ हैं इन सभी अपडेट्स को लेके आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।